हे गाइस, कैसे हैं आप? आई होप कि आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं how to change hotspot settings in Infinix smart 8। So guys, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि स्मार्ट 8 डिवाइस में आप किस तरीके से Hotspot सेटिंग्स चेंज कर पाएंगे। जैसे कि यहाँ पर आप उसका password कैसे चेंज करना है, नेम कैसे चेंज करना है, या फिर आप डाटा लिमिट कैसे लगानी है, तो वो मैं आपको बताने वाला हूँ। सो गाइस, वीडियो को एंड तक देखना है, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना है। So guys, without any waste time let's go start video. First of all यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन बार में जाना है। उसके बाद यहाँ से आपको Hotspot ऑन करना है। ऑन करने के बाद यहाँ पर आपको प्रेस करके रखना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपकी सेटिंग्स ओपन होती हैं। तो यहाँ पर जैसे कि Hotspot सेटिंग्स, इस पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ से आपका ये नेम हो जाता है। इस पर क्लिक करके यहाँ से आप इस नेम को कट करके कोई अपना नेम यहाँ पर लिख सकते हैं। जो भी आपको नेम लिखना है वो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है और इसे आप यहाँ पर इस तरीके से लिख सकते हैं, जो भी आपको लिखना है। ओके, तो यहाँ से हम अपना नेम लिख देते हैं। ओके, ओके कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पर ये password मिल जाता है, इस पर क्लिक करेंगे और ये password को ज़्यादा ही कठिन है तो इस तरीके से आपको इसे चेंज कर देना है। ओके, इसे ओके कर देंगे और यहाँ से इसे डन कर देंगे। तो ये password यहाँ पर चेंज हो चुका है। उसके बाद यहाँ पर आपको मिल जाता है ये शेयर Hotspot, इस पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ से आपका ये क्यू आर कोड ओपन हो जाता है। आप किसी को बिना password बताए इसे स्कैन करवा के अपना Hotspot कनेक्ट करवा सकते हैं किसी को भी। ओके, नेक्स्ट यहाँ से बैक करते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको मिल जाता है ये कनेक्शन मैनेजमेंट, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये आपकी सबसे इम्पोर्टेंट सेटिंग है, इन्हें आपको ज़रूर से ऑन करके रखना चाहिए। यहाँ पर मिल जाता है वन टाइम डाटा लिमिट, इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको सबसे पहले इसे ऑन करना है। ऑन करने के बाद यहाँ पर डाटा लिमिट मिलता है, इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको जितनी भी डाटा लिमिट लगानी है, जैसे कि 200 एम बी, 500 एम बी या फिर 1000 एम बी। यहाँ से हम 500 एम बी की यहाँ पर लिमिट लगाते हैं, 500 के लिख देंगे यहाँ पर और उसके बाद यहाँ पर एम बी पर क्लिक कर देंगे और यहाँ से इसे ओके कर देंगे। तो यहाँ पर 500 एम बी की यहाँ पर ये लिमिट लग चुकी है। उसके बाद यहाँ पर आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर टर्न ऑफ एंड नोटिफाई, इस पर क्लिक कर देना है। इससे क्या होता है, अगर आप कोई भी बंदा आपकी 500 एम बी यूज कर लेगा तो तुरंत आपके फ़ोन का Hotspot ऑफ हो जाएगा और आपके पास एक नोटिफिकेशन भी आ जाएगी। ओके, तो यहाँ से बैक चले जाते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको ये मिल जाता है maximum number of connected device, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपका ये 10 पर है। ओके, तो अगर आप यहाँ पर Hotspot ऑन करते हैं तो एक बंदा नहीं बल्कि 10 बंदे यहाँ पर कनेक्ट कर सकते हैं आपका Hotspot और 10 बंदे आपका इंटरनेट यूज कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पर 1 पर क्लिक कर देना है, कर देना है। तो यहाँ पर एक ही बंदा आपका Hotspot यूज कर पाएगा, आपका डाटा यूज कर पाएगा। तो इस तरीके से यहाँ पर आपको ये सेटिंग ज़रूर से यहाँ से ऑन करके रखनी चाहिए। सो गाइस, आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर से कर देना। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।